सो, दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपके सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। सो, दोस्तों फिर से आपका स्वागत है एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Miui ten global stable update जो कि अभी Redmi note four में आया हुआ है वो अभी एक ही वर्जन पे आया हुआ है जो कि है Miui ten point one point one point zero. तो यहाँ पर दिखा देता हूँ ten point zero point one point zero. तो यहाँ पर देख सकते हो ये stable update है जो कि एक कुछ मही एक एक डेढ़ महीने पहले मिल चुका था मेरे फ़ोन में Redmi note four, और जो कि सेकंड बैच डिवाइस है और थर्ड बैच उन्हें लगभग सभी को मिल गया है ये Miui ten का ग्लोबल stable update. तो मैं आपका मैं अपना अभी वर्जन दिखा देता हूँ, मेरा अभी वही लेटेस्ट वर्जन है Miui ten point one point one point zero stable update है। और दोस्तों बहुत लोगों का क्वेश्चन था कि भाई अब कौन सा नेक्स्ट अपडेट आएगा Redmi note four में और कब तक देखने को मिलेगा। यार ये ना एम आई यार वाले कुछ भी ठीक नहीं करते हैं यार। Redmi note four जो कि काफ़ी अच्छा डिवाइस है उसमें काफ़ी लेट अपडेट दे रहे हैं और इसमें अभी पहला वर्जन आया है जो कि Redmi Note five Pro की बात करें तो इसमें लेटेस्ट वर्जन आते रहे हैं। और अगर आप बीटा में जाना चाहते हो तो आप बीटा में चले जाइए क्योंकि बीटा में भी और अच्छे आपको latest update Friday to Friday देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों बात करें नेक्स्ट अपडेट आपको कौन सा देखने को मिलेगा अपने Redmi note four की। अभी मैं सिर्फ Redmi note four के डिवाइस के बारे में बात करूंगा। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन है कुछ भी डिवाइस को लेकर तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं हर डिवाइस की वीडियो बनाता हूं। तो कुछ भी क्वेश्चन है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं हर क्वेश्चन का रिप्लाई देता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि नेक्स्ट अपडेट आपको Redmi note four में कौन सा मिलेगा और कब तक देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको शायद देखने को, मैं पक्का नहीं कह सकता, लेकिन हाँ मुझे कुछ वेबसाइट ऑफिशियली वेबसाइट से पता चला है कि आपको फरवरी फरवरी के लास्ट या मिड फरवरी तक आपको अपडेट देखने को मिलेगा Redmi note four के अंदर, जो कि रहेगा शायद Miui ten point one point five point zero वाला अपडेट। तो उसके लिए आपको थोड़ा इंतज़ार करना होगा और वो अपडेट आपको जल्द देखने को मिलेगा एक से डेढ़ महीने के अंदर। और दोस्तों जहाँ तक बात रही उसमें फ़ीचर्स क्या आएंगे, तो बहुत लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे कि भाई पोर्ट्रेट मोड आएगा कि भाई face unlock आएगा कि नहीं आएगा। तो मैं आपको बता दूं आपके में पोर्ट्रेट मोड आएगा और आपके बैक फ्रंट या बैक कैमरे में पोर्ट्रेट मोड आएगा, लेकिन वो भी अभी पक्का नहीं कह सकते हैं। लेकिन हाँ पोर्ट्रेट मोड आपके में ज़रूर आएगा, इस अपडेट में नहीं कह सकते हैं और आगे वाले अपडेट में आएगा तो आपके में पोर्ट्रेट मोड आएगा। जहाँ तक बात रही face unlock की, तो face unlock मैं डायरेक्टली कह देता हूँ आपको face unlock का फीचर्स नहीं मिलेगा देखने को। और जहाँ तक बात रही आपको और कुछ फीचर्स की, तो और कुछ फीचर्स जैसे ही अपडेट होंगे तो मैं आप, आपको तुरंत ही वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों अगर कुछ भी क्वेश्चन है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं हर क्वेश्चन का रिप्लाई देता हूं। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए। और दोस्तों फिर मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। हाँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसी अपडेट दे, देखने को मिलते रहेंगे इस चैनल पर। तो फिर मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.